नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आइए देखते हैं, हम लोग 1857 की क्रांति पढ़ रहे थे। 1857 की क्रांति में हम लोग 1857 की क्रांति का स्वरूप है ना, या उसकी प्रकृति क्या थी, ये पढ़ चुके थे। फिर उसके कारण क्या थे, कारण भी हम लोग पढ़ चुके थे। कारण में हम लोग पढ़े थे राजनीतिक कारण, धार्मिक कारण, आर्थिक कारण और तात्कालिक कारण, है ना, ये सब पढ़े थे। फिर हम लोग पढ़ रहे थे कि कौन सा राज्य मतलब किस लिए विद्रोह कर रहा था और उसके मतलब उसके समर्थक कौन थे, है ना, मतलब कौन उसकी बागडोर संभाल रहा था, ठीक, या किसके नेतृत्व में वहाँ पर 1857 की क्रांति की जा रही थी, तो उसके नेतृत्वकर्ता और वह स्थान, ये पढ़ रहे थे। तो हमने दिल्ली पढ़ लिया था, दिल्ली का कौन नेतृत्व कर रहा था ये सब देखा था, ठीक। और फिर हम लोग कानपुर पढ़ लिए थे और अवध भी पढ़ लिए थे। आज हम लोग झांसी पढ़ेंगे, ठीक है। तो झांसी आपसे यही पूछा जा सकता है कि झांसी कहाँ पे पड़ता है, तो यूपी के ललितपुर ज़िले में झांसी पड़ता है। यहाँ पर 5 जून 1857 को, 5 जून 1857, अब आपको याद होगा कानपुर में भी 5 जून 1857 को ही क्रांति हुई थी। झांसी में भी 5 जून 1857 को भी जो दामोदर राव थे, इनकी विधवा पत्नी रानी लक्ष्मीबाई अपने पुत्र को सत्ता दिलाने के लिए अंग्रेज सैनिक ह्यूरोज से संघर्ष करती है, ठीक है। इसको थोड़ा सा ध्यान रखें, अंग्रेज सैनिक जो ह्यूरोज था, ठीक है, इसी से लड़ाई हुई थी किसकी, महारानी लक्ष्मीबाई की, जिसमें महारानी लक्ष्मीबाई पराजित हुई थी और इनको जून 1858 में मार दिया गया था, ठीक है। यानी ये वीरगति को प्राप्त हो गई रानी लक्ष्मीबाई जून 1858 को, ठीक है। तो इन्होंने ह्यूरोज से काफ़ी ज़्यादा संघर्ष किया था, इसीलिए ह्यूरोज इनको मर्दानी के नाम से संबोधित करता है। ह्यूरोज कहता है, इसके वर्ड थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, पूछे जा सकते हैं पेपर में। रानी विद्रोहियों में अकेली मर्द थी, ठीक, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। किसने कहा, तो ह्यूरोज ने कहा था। ह्यूरोज अंग्रेज सैनिक था, इसने कहा रानी विद्रोहियों में अकेली मर्द थी, ठीक है। अब देखो रानी लक्ष्मीबाई के कुछ उपनाम हैं, इनको भी आप थोड़ा सा ध्यान रखें। रानी लक्ष्मीबाई के पहला नाम, इनका उपनाम है मनुबाई और दूसरा है मणिकर्णिका, ठीक। और तीसरा हमने ये चर्चा की थी पिछले वीडियो में कि रानी लक्ष्मीबाई को महल परी भी कहा जाता था, ठीक, और महक परी बेगम हजरत महल को, ठीक, थोड़ा सा ध्यान रखें। अब देखते हैं इलाहाबाद का नेतृत्वकर्ता कौन था, तो इलाहाबाद में क्रांति के नेतृत्वकर्ता थे मौलवी लियाकत अली। इनको थोड़ा सा ध्यान रखें, मौलवी लियाकत अली इलाहाबाद से नेतृत्व कर रहे थे, जबकि फैजाबाद से मौलवी अहमद उल्ला नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है, मौलवी अहमद उल्ला, ठीक है। ये इन्होंने ऐसा संघर्ष, इतना भयानक संघर्ष किया था अंग्रेजों के विरुद्ध कि इन्होंने, ये एक ऐसे सैनिक थे जिन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद की घोषणा कर दी थी, ठीक है। इसको ध्यान रखें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि जिहाद के विरुद्ध किस सैनिक ने अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद की घोषणा की, तो ये है मौलवी अहमद उल्ला। ये फैजाबाद से नेतृत्व कर रहे थे, इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद की घोषणा कर दी, इसीलिए अंग्रेजों ने इन पर 50,000 का इनाम लगा दिया था, ठीक है। यानी अगर आप इनको पकड़वाएंगे तो आप 50,000 रुपये का इनाम पाएंगे, ठीक है। इस तरह से अंग्रेजों ने इनको पकड़ने की नीति अपनाई थी। अब देखते हैं अगला, बरेली से नेतृत्व कर रहे थे खान बहादुर खान, ठीक है। बरेली कह लीजिए या रुहेलखंड कह लीजिए, है ना। रुहेलखंड में बरेली के ही अंतर्गत रुहेलखंड आता है, रुहेलखंड में नेतृत्व कर रहे थे खान बहादुर खान, ठीक है। इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखें, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए थोड़ा डिस्क्राइब नहीं किया। बिहार, है ना। अच्छा, बिहार में ये एक स्थान पड़ता है आरा, ठीक है। किसी किसी बुक में आरा लिखा है, किसी किसी बुक में आवा, ठीक। तो आप कंफ्यूजन में मत रहें। आप में अगर क्वेश्चन आएगा तो या तो ललितपुर से कौन नेतृत्व कर रहा था ये पूछा जाएगा, सॉरी जगदीशपुर से कौन नेतृत्व कर रहा था ये पूछा जाएगा, या फिर बिहार से कौन नेतृत्व कर रहा था। बिहार से ज़्यादा बन सकता है, ठीक है। तो बिहार के जगदीशपुर जिले में दो लोग नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है, पिता पुत्र थे दोनों लोग, ठीक है। और ये कब की बात है, 8 जून 1857 की बात है, ठीक है। 8 जून 1857 को बिहार के जगदीशपुर जिले से दो लोग पिता पुत्र नेतृत्व कर रहे थे। उनके नाम क्या थे, तो बाबू कुंवर सिंह ये पिताजी थे और उनका पुत्र था अमर सिंह। तो दो लोग नेतृत्व कर रहे थे बिहार से। अब हम लोग देखते हैं कि 1857 की क्रांति का परिणाम क्या रहा, ठीक है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि 1857 की क्रांति विफल रही या कह लीजिए असफल रही, है ना, जिसके बहुत से कारण थे, ठीक है। उनके कारण के बारे में आइए थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि पहला कारण आप कह सकते हैं कि क्रांति का फैलाव संपूर्ण भारत में नहीं था, यानी कुछ ही क्षेत्रों में, अरुणाचल प्रदेश तरफ के कुछ ही क्षेत्रों में इसका विस्तार था। बाकी पूरे देश में अगर एक साथ ये हुआ होता या पूरे देश में अगर फैलाव होता इस क्रांति का, तो यह माना जाता है कि हम लोग तभी स्वतंत्र हो सकते थे, ठीक है। लेकिन तब भी ये असफल होने के बाद भी सफल मानी जाती है। उसका रीज़न है कि इस विद्रोह के बाद अंग्रेज़ समझ गए थे कि अब भारत पर ज़्यादा दिन तक टिक पाना मुश्किल है, ठीक है। तो अंग्रेज़ का पहला पॉइंट तो ये हो गया, क्रांति का फैलाव संपूर्ण भारत में नहीं था। और दूसरा साधनों एवं धनों का अभाव था, है ना, या कह सकते हो मतलब हमारे पास साधन नहीं थे, धन भी नहीं थे, उसके बावजूद हम लोग मतलब झकझोर दिए थे अंग्रेज़ों को, ठीक है। अब देखो नेतृत्वकर्ता का अभाव था, ठीक है, या नेतृत्वकर्ता कोई था ही नहीं, लोग अपने अपने मन से कार्य कर रहे थे, ठीक है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, एकजुट होकर नहीं कर सकते थे, यानी एकता की कमी कह सकते हैं, ठीक। और जागरूकता की भी कमी थी, कुछ लोग मानवता या धार्मिकवाद में ही पड़े रहते थे तो वो जागरूक नहीं थे, ठीक, लोग इकट्ठा नहीं हो पाते थे, एक लोगों की बात सुनते नहीं थे। और दूसरी बात ये, सबसे मेन बात यह है कि क्रांति का पहले ही आ जाना। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि 31 तारीख को, 31 मई को क्रांति होना था, लेकिन किन्हीं कारणों से क्रांति पहले ही आ गई थी, ठीक है। तो ये सब बहुत सारे कारण थे, इनमें से ये कुछ प्रमुख थे जिनके बारे में हम लोग चर्चा किए हैं। अब आइए देखते हैं कि इसका महत्व क्या रहा, ठीक है। 1857 की क्रांति का महत्व का क्या रहा। तो अभी हमने बताया कि जैसा कि आप जानते हैं कि वास्तव में 1857 की क्रांति विफल रही, लेकिन फिर भी सफल मानी जाती है, है ना, क्योंकि अंग्रेज़ समझ गए थे कि अगर ऐसा ही शासन किया गया, ठीक है, तो जल्दी ही इंग्लैंड वापस जाना पड़ेगा, ठीक है। यानी उनको पता चल गया था कि अब यहाँ पर ज़्यादा कठोरता से शासन कर पाना यह संभव नहीं है। इसीलिए 1 नवंबर 1858 को इलाहाबाद दरबार लगाया गया, ठीक है। 1 नवंबर 1858 को इलाहाबाद दरबार में लॉर्ड कैनिंग, है ना, जो कि उस समय का गवर्नर जनरल था, उसने ब्रिटिश महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़ा, है ना। और ब्रिटिश महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र जब उसने पढ़ा तो उसके तहत कुछ मुख्य मुख्य पॉइंट थे जिसमें भारत को थोड़ा सा रिलीफ दिया गया, ठीक है। आइए देखते हैं वो पॉइंट क्या थे। जैसे कि पहला पॉइंट ही देख लेते हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया गया, ठीक है। यानी जो 1700 से शुरू हुई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको यहाँ पर समाप्त कर दिया गया, ठीक है। और देखते हैं गवर्नर जनरल का पद हटाकर वायसराय कर दिया गया, यानी जो भारत में गवर्नर जनरल का पद हुआ करता था उसको हटा दिया गया और वहाँ पर कौन सा एक नया पद जोड़ दिया गया, क्या, वायसराय, ठीक है। तो एक पद और नया जोड़ दिया गया। अच्छा, यहाँ पर वायसराय से एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है, आपसे पूछा जा सकता है कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग उस समय के गवर्नर जनरल थे जब इसको हटाया गया, यानी अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। पर उस स्थान पर शुरू क्या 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 किया गया, तो वायसराय, ठीक है। तो वायसराय भी पहले लॉर्ड कैनिंग ही बनाए गए, क्योंकि ये गवर्नर जनरल थे, वो पद हटा दिया गया तो ये अंतिम हो गए, लेकिन वहाँ शुरू क्या किया गया, वायसराय। तो यही पहले वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल है कौन, लॉर्ड कैनिंग, ठीक। इनको थोड़ा सा ध्यान रखें।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसी विक्टोरिया के घोषणा पत्र में ही सेना का अनुपात भी घटाया गया, ठीक है। जैसा कि आप लोग पिछले पार्ट में हम लोग पढ़ चुके हैं कि पहले जो सैनिक हुआ करते थे उसमें 5 भारतीय सैनिकों पर एक ब्रिटिश सैनिक था, ठीक। लेकिन अब क्या होगा, अब 2 भारतीय सैनिकों पर एक ब्रिटिश सैनिक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अनुपात भी घटाया गया, तो ये भी पॉजिटिव पॉइंट था। अगला देखते हैं, मुगल सम्राट या फिर देखिए यहाँ पर 3 चीज़ों को समाप्त कर दिया गया था। मुगल सम्राट का पद समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स समाप्त कर दिया गया था या बोर्ड ऑफ कंट्रोल समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। तो इन 3 चीज़ों को ध्यान रखें, किसका किसका समापन किया गया, मुगल सम्राट का और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का, 3 का समापन हो गया था। इसको भी थोड़ा ध्यान रखें। तो इस तरह से हम लोग 1857 की क्रांति में जितने भी फैक्ट बन सकते थे वो सारे पढ़ लिए हैं। अब एक वीडियो और बना देंगे जिसमें वन लाइनर टाइप में लिख लेंगे, जो कि हमारे परीक्षा की दृष्टि से इन सब का निचोड़ होगा। आप इन वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें, 4 पार्ट में हमने बनाया है, पूरा डिस्क्राइब करके बताया है, इनको एक बार देख लें, पूरी तरह से मानसिक मतलब मन में ये बैठ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग वन लाइनर क्वेश्चन क्विज की तरह सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो एकदम से समझ में आ जाएगा। और ये वीडियो सभी लोग देखें क्योंकि ये बीटीसी के भी चतुर्थ सेमेस्टर में भी है, ठीक है, और यानी बीएलएड बीटीसी जो कर रहे हैं उनमें भी है, और बीएड में भी है, और शिक्षक भर्ती में तो है ही है, और प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको ज़रूर देखें और अच्छे से देखें। ये मध्य भारत का सबसे मेन पार्ट है, या एक कह लीजिए मध्य भारत में अगर इस एक पॉइंट को हटा देंगे तो आधी इतिहास ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो यही मुख्य पॉइंट है मध्य भारत का, इसको ज़रूर देखें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you video देखने के लिए। और हाँ, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है, जिससे हमारा भी थोड़ा सा मनोबल बढ़े तो हम और अच्छे से वीडियो बना सकें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you video देखने के लिए।